हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class. मेरा गला अभी भी ठीक नहीं है, अभी भी बैठा हुआ है, ठीक है, मुझे अभी भी आराम नहीं मिल पाया है, तो आपको आज भी इसी वॉइस के साथ थोड़ा सा मैनेज करना होगा। वैसे मैंने सोचा था कि अभी मैं वीडियो ना बनाऊं, जब गला ठीक हो जाए तब मैं बनाऊं, बट आप लोगों के एग्जाम आने वाले हैं और मैं एग्जाम से पहले आपका सिलेबस कंप्लीट कराना चाहती हूँ। सो, आज थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा, बाकी मैं स्टीम वगैरह ले रही हूँ, होपफुली अगले लेक्चर तक मेरा गला ठीक हो जाए, ठीक है। चलिए आज ही इस लेक्चर में हम एक नया और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, that is branch account. बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे थे कि मैम B.Com 1st Year का सिलेबस करा दें, तो बस आजकल उसी पे काम चल रहा है। Branch Account भी B.Com 1st Year के सिलेबस का पार्ट है। तो चलिए फिर डिटेल में देखते हैं कि आज के इस लेक्चर में हम कौन-कौन से सब टॉपिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि ब्रांच क्या होती है, ब्रांच कितने टाइप की होती है, ठीक है। फिर Branch Account कैसे बनाया जाता है, और फिर हम देखेंगे डिपेंडेंट, तीन टाइप की ब्रांच होती है। तो उसमें सबसे पहले जो Dependent Branch है, उस ब्रांच के केस में जो बुक ऑफ अकाउंट मेंटेन किया जाता है वो चार मेथड्स होते हैं जिन मेथड की मदद से बुक ऑफ अकाउंट एक Dependent Branch मेंटेन करती है, ठीक है। तो वो चार मेथड्स के बारे में देखेंगे। सबसे पहला मेथड है डेटर और डायरेक्ट सिस्टम मेथड, दूसरा है फाइनल अकाउंट सिस्टम, तीसरा है स्टॉक एंड Debtor सिस्टम, चौथा है होलसेल प्राइस सिस्टम। तो ये चार मेथड हैं जिन मेथड से Dependent Branch अपने बुक ऑफ अकाउंट को मेंटेन करती है। उसके बाद हम देखेंगे Independent Branch क्या होती है, उसके बाद हम देखेंगे Foreign Branch क्या होती है। ओके, अच्छा, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को thank you कहना चाहती हूँ, धन्यवाद देना चाहती हूँ। आप सभी का मुझे बहुत सपोर्ट मिल रहा है, आप लोग मेरे वीडियोस देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, thank you so much. तो बस ऐसा ही सपोर्ट आप मेरे चैनल पर बनाए रखिए और मैं भी Accounting के जो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उन पर वीडियो लाती रहूंगी, राइट। और एक बात और कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल के बारे में भी मैं थोड़ा सा बता देती हूँ कि मेरे इस चैनल पर आपको क्लास 11th, 12th, BBA, BCom और एमबीए के जितने भी Accounting के पेपर हैं उनकी सीक्वेंस में कंप्लीट लेक्चर वीडियो सीरीज मिलती है with notes and numerical. So don't forget to subscribe, like and share my video, right. चलिए अब हम अपना लेक्चर आज का स्टार्ट करते हैं। ब्रांच, ये वर्ड वैसे काफी कॉमन है, आपने सुना होगा ब्रांच। हिंदी में ब्रांच का क्या मतलब होता है? शाखा। जैसे पेड़ की ब्रांचेस होती हैं, शाखाएं होती हैं, वैसे यहाँ पे एक बिजनेस, एक कंपनी की ब्रांच के बारे में बात हो रही है।
जैसे जैसे बिजनेस बड़ा होता जाता है वैसे वैसे बिजनेस के जो ऑपरेशंस हैं, बिजनेस के टर्नओवर है, बिजनेस के जो क्लाइंट्स हैं वो बढ़ते जाते हैं। ठीक है, बिजनेस या कंपनी को फिर जरूरत महसूस होती है कि वो अब अलग-अलग लोकेशन पर अपने छोटे-छोटे ऑफिस खोल ले, ताकि वो उस एरिया के जो कस्टमर्स हैं उनको better service, better product provide कर सके। तो बस इन्हीं छोटे जो ऑफिस होते हैं जो मेन हेड ऑफिस का पार्ट होते हैं, ठीक है, वो छोटे ऑफिस जो मेन हेड ऑफिस का पार्ट होते हैं, बस वो ज्योग्राफिकली सेपरेटेड होते हैं, बस वो ज्योग्राफिकली अलग लोकेशन पे सिचुएटेड होते हैं और वो सेम एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं जो हेड ऑफिस परफॉर्म करता है। तो इन्हीं को ब्रांच कहा जाता है। ठीक है, ये बात समझ में आई। ब्रांच क्या है? ब्रांच, ये देखिए मैंने लिखा है, branch is the section of the enterprise. Branch वो मेन बिजनेस, मेन एंटरप्राइज का ही एक पार्ट होता है, एक सेक्शन होता है, बस वो ज्योग्राफिकली सेपरेटेड होता है, मतलब वो अलग लोकेशन पे सेपरेट सिचुएटेड होता है from the rest of the business, यानी बाकी बिजनेस से एक अलग लोकेशन पे सिचुएटेड होता है। उसको हेड ऑफिस ही कंट्रोल कर रहा होता है। ठीक है, उसके जो ऑपरेशंस होते हैं उनको हेड ऑफिस ही गाइड कर रहा होता है, कंट्रोल कर रहा होता है, और जो ब्रांच होती है वो सेम एक्टिविटी परफॉर्म कर रही होती है जो मेन बिजनेस कर रहा होता है। ठीक है, तो इसी को कहा जाता है ब्रांच। जैसे एक एग्जांपल बताती हूँ, एसबीआई बैंक, नाम तो सबने सुना होगा, मैंने इसीलिए गवर्नमेंट बैंक लिया और सबसे बड़ा government bank that is SBI, State Bank of India, नाम तो सुना होगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेड ऑफिस कहाँ पे है? मुंबई में हेड ऑफिस है, लेकिन इसकी hundreds of branch all over India है। ठीक है, हंड्रेड नहीं थाउजेंड्स ऑफ ब्रांच है, जबकि इसकी जो एसबीआई है उसकी thousands of branch all over India और अब्रॉड, इंडिया के बाहर भी सिचुएटेड है। ठीक है, तो ये सब क्या है? ब्रांच है। ये जो जितनी भी ब्रांचेस हैं ये सब अलग-अलग लोकेशन पे सेपरेटेड हैं। इंडिया में हर जगह अलग-अलग लोकेशन पे एसबीआई के छोटे-छोटे ऑफिस हैं, दैट इज ब्रांच, और वो भी सेम एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं जो हेड ऑफिस करता है, बस वो एक अलग लोकेशन पे सेपरेटेड है। ठीक है, और उन्हें कंट्रोल कौन कर रहा है? हेड ऑफिस ही उन्हें गाइड कर रहे होते हैं। तो ये क्या है? ये है ब्रांच। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे अगर मैं ग्रेटर नोएडा की बात करूं तो ग्रेटर नोएडा में एसबीआई की दो ब्रांचेस हैं। ठीक है, तो ये क्या है? ब्रांच। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं Branch Account क्या होता है। ठीक है, ब्रांच तो हमने समझ लिया क्या होता है, Branch Account देखते हैं। Branch Account क्या है? This is the account of the branch. नाम से ही समझ में आना है ना, Branch Account यानी this is the account for the branch. Branch के लिए अकाउंट है जिसमें हम सारे ट्रांजेक्शन, जो भी ब्रांच के ट्रांजेक्शन हैं वो सब रिकॉर्ड करते हैं।
ठीक है, Branch Account क्या है? Branch account is account in which we record all the transaction of the branch. Branch के जितने भी ट्रांजैक्शन है वो रिकॉर्ड किए जाते हैं, चाहे वो ट्रांजैक्शन हेड ऑफिस के साथ हो, चाहे वो ट्रांजैक्शन किसी आउटसाइड पार्टी के साथ हो, चाहे वो ट्रांजैक्शन किसी डिफरेंट ब्रांच के साथ हो, ठीक है, वो सारे ट्रांजैक्शन Branch Account में मेंटेन किए जाते हैं। और ये Branch Account बनाता कौन है? कौन बनाता है Branch Account? ये Branch Account बनाता है हेड ऑफिस। हेड ऑफिस अपने बुक ऑफ अकाउंट में इस Branch Account को मेंटेन करता है ताकि वो कंट्रोल कर सके उस पर्टिकुलर ब्रांच के जो भी ऑपरेशंस है, ठीक है, उनको कंट्रोल कर सके। इसलिए head office branch account maintain करता है अपने बुक ऑफ अकाउंट में। और Branch Account बनाने का वैसे सबसे इंपॉर्टेंट पर्पस तो ये है कि उस पर्टिकुलर ब्रांच का जो भी प्रॉफिट लॉस है, ठीक है, वो जो पर्टिकुलर ब्रांच है वो कितना प्रॉफिट कितना लॉस अर्न कर रही है ये अलग से कैलकुलेट किया जा सके। हर ब्रांच का अलग अलग ऑपरेशन हो रहा है, अलग अलग वो प्रॉफिट लॉस अर्न कर रही है, हर ब्रांच का कस्टमर बेस अलग है, ठीक है, हर हर ब्रांच का टर्नओवर अलग है, तो हर ब्रांच का क्या होगा, प्रॉफिट लॉस अलग होगा। बट ये फाइंड आउट कैसे होगा? ये फाइंड आउट होगा with the help of branch account. तो Branch Account बनाने का सबसे इंपॉर्टेंट पर्पस वैसे यही है कि उससे उस पर्टिकुलर ब्रांच का कितना प्रॉफिट कितना लॉस है ये फाइंड आउट हो सके। और हर कंपनी चाहती है कि वो पता करे कि उसकी अगर थाउजेंड्स ऑफ ब्रांचेस अगर इंडिया में हैं तो उसमें से कौन सी ब्रांच है जो सबसे ज्यादा प्रॉफिट अर्न कर रही है, कौन सी ब्रांच कितना प्रॉफिट अर्न कर रही है, सबसे लो प्रॉफिट अर्निंग ब्रांच कौन सी है। तो ये फाइंड आउट करना हर कंपनी चाहती है। बट ये कैसे फाइंड आउट होगा? With the help of branch account. ठीक है, तो दिस इज branch account. तो Branch Account एक अकाउंट है जिसमें कंपनी के उस ब्रांच के, सॉरी कंपनी के नहीं, उस ब्रांच के सारे ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होते हैं। ठीक है, अब अलग अलग अकाउंटिंग सिस्टम है, ठीक है, अलग अलग डिफरेंट मेथड्स हैं, डिफरेंट अकाउंटिंग सिस्टम है जो यूज किए जाते हैं ब्रांच के ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने के लिए। ओके, अब कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम यूज किया जाएगा, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, अलग अलग अकाउंटिंग सिस्टम है ब्रांच के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए, बट कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम यूज किया जाएगा ब्रांच के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए, ये डिपेंड करता है तीन बातों पे। ठीक है, कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम, कौन सा अकाउंटिंग मेथड यूज किया जाएगा ब्रांच के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए, ये तीन बातों पे डिपेंड करता है। सबसे पहला क्या है, साइज ऑफ द ब्रांच, वो ब्रांच कितनी बड़ी है, ब्रांच का टर्नओवर कितना है, ठीक है, वो बड़ी ब्रांच है कि छोटी ब्रांच है, कितने कस्टमर बेस है, ठीक है, उसका ऑपरेशन कितना ज्यादा है, इस पे डिपेंड करता है। तो सबसे पहला फैक्टर जो जिस पर डिपेंड करता है accounting system, that is size of the branch. Branch की साइज क्या है, बड़ी ब्रांच है कि छोटी ब्रांच है, ठीक है। दूसरा nature of the branch, branch किस टाइप की है, Dependent Branch है, Independent Branch है, ठीक है, होम ब्रांच है कि Foreign Branch है, किस टाइप की ब्रांच है, तो नेचर ऑफ द ब्रांच क्या है उस पर डिपेंड करता है। तीसरा क्या है, degree of control. Degree of control मतलब कि हेड ऑफिस कितना कंट्रोल रखना चाहता है उस पर्टिकुलर ब्रांच पे, ठीक है। हेड ऑफिस जो एचओ है, हेड ऑफिस, वो कितना कंट्रोल रखना चाहता है उस पर्टिकुलर ब्रांच पे। तो इन तीन आ, क्या लीजिए फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि हम कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम यूज करते हैं for maintaining the branch account. Branch account बनाने के लिए कौन सा मेथड यूज किया जाएगा, ये डिपेंड करता है इन तीन चीजों पे, size of the branch, nature of the branch and degree of control, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं type of the branch. Branch कितने टाइप की होती है। तो अगर मेजर हम मोटा मोटा बात करें तो ब्रांच दो टाइप की होती है, एक होती है होम ब्रांच और एक होती है Foreign Branch, ठीक है। जिस कंट्री में हेड ऑफिस है उस कंट्री में जो ब्रांचेस होंगी ना, that will be home branch. जैसे अगर मैं एसबीआई की बात करूं तो एसबीआई का हेड ऑफिस मुंबई में है, तो इंडिया में जितनी भी ब्रांचेस होंगी वो क्या होंगी, होम ब्रांच, और इंडिया के बाहर जितनी भी ब्रांचेस होंगी वो क्या होंगी, Foreign Branch, ठीक है। और ऐसे ही कोई अगर दूसरी कंट्री की कोई कंपनी है, ठीक है, उसकी जो ब्रांचेस इंडिया में है वो उस कंपनी के लिए क्या हो जाएंगी, Foreign Branch, ठीक है। Foreign Branch यानी आउटसाइड कंट्री, कंट्री के बाहर की जो ब्रांच है वो Foreign Branch हो गई, ठीक है। अब होम ब्रांच दो टाइप की होती है, कौन कौन सी, dependent branch and independent branch. अब इन दोनों के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं Dependent Branch क्या होती है। डिपेंड करना, ये क्या है वर्ड, Dependent Branch. डिपेंडेंट मतलब डिपेंड करना, निर्भर रहना, ठीक है। तो नाम से ही खैर समझ में आ रहा है, Dependent Branch वो ब्रांच होती है जो डिपेंड करती है हेड ऑफिस पे, टोटली हेड ऑफिस पे डिपेंड करती है, हर चीज के लिए वो हेड ऑफिस पे डिपेंड करती है और वो अपने बुक ऑफ अकाउंट को खुद नहीं मेंटेन करती है, ठीक है। उसका जो बुक ऑफ अकाउंट है कौन मेंटेन करता है, हेड ऑफिस मेंटेन करता है, तो उसको कहते हैं Dependent Branch, ठीक है। यही देखिए मैंने लिखा है, dependent branch are those branches which are not keeping their own separate set of book. Dependent branch वो ब्रांच है जो अपने बुक ऑफ अकाउंट को खुद नहीं सेपरेटली मेंटेन करती, हेड ऑफिस जिनका बुक ऑफ अकाउंट मेंटेन करता है उन्हें Dependent Branch कहते हैं। Dependent Branch का एक और नाम है एजेंसी ब्रांचेस भी इन्हें कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं आपको Dependent Branch के कुछ और फीचर्स बताती हूँ जिससे और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा कि Dependent Branch क्या होती है।
सबसे पहला फीचर जो Dependent Branch का है वो ये है कि Dependent Branch डिपेंड करती है हेड ऑफिस पे फॉर सप्लाई ऑफ गुड्स, यानी जो गुड्स हैं, ठीक है, वो कौन सप्लाई करता है Dependent Branch को? Head office. तो हेड ऑफिस पे डिपेंड करती हैं dependent branch for supply of goods, head office उनको गुड्स प्रोवाइड करता है। दूसरा जो फीचर है that is related with expenses. जो भी खर्चे होते हैं Dependent Branch के, जो भी खर्चे होते हैं वो कौन पे करता है? हेड ऑफिस डायरेक्टली पे करता है। ब्रांच को कोई भी खर्चे पे करने की जरूरत नहीं है, हेड ऑफिस डायरेक्टली सारे खर्चे पे करता है, ठीक है। तीसरा फीचर क्या है? To meet the petty expenses, जो छोटे खर्चे हैं, ठीक है, जैसे कन्वेंस का खर्चा है, एंटरटेनमेंट का खर्चा है, ठीक है, जो छोटे खर्चे हैं उनके लिए हेड ऑफिस Dependent Branch को क्या देता है? पिटी कैश देता है, ठीक है। ब्रांच को क्या देता है? पिटी कैश। और Dependent Branch इसी पिटी कैश से अपने जो पिटी एक्सपेंसेस हैं, जो छोटे खर्चे हैं, उसको मीट आउट करती हैं, राइट। चलिए फोर्थ फीचर देखते हैं। नॉर्मली जो Dependent Branch होती है वो जो भी गुड्स रिसीव करती है, इन गुड्स को उसे कैश में सेल करना होता है, ठीक है। जो भी गुड्स होते हैं Dependent Branch को जो रिसीव होते हैं उसे Dependent Branch को कैश में सेल करना होता है, लेकिन अगर हेड ऑफिस उन्हें ऑथराइज करे तो वो क्रेडिट में भी सेल कर सकते हैं, ठीक है, गुड्स को क्रेडिट पे भी सेल किया जा सकता है। This is the fourth feature. अगला फीचर क्या है? आ, जो भी कैश रिसीव होता है Dependent Branch को, जो भी कैश रिसीव होता है सेलिंग करने से, या जो भी कैश रिसीव होता है फ्रॉम इट्स डेटर, डेटर से जो कैश रिसीव हो, सेलिंग करने से जो भी कैश रिसीव हो, वो Dependent Branch को डेली रिमिट करना होता है हेड ऑफिस को, यानी हेड ऑफिस को डेली भेजना होता है। या तो डेली भेजे या फिर कोई बैंक अकाउंट ओपन करे हेड ऑफिस के नाम पे और उसमें डिपॉजिट करे, ठीक है। तो जो Dependent Branch होती है वो कैश अपने पास नहीं रखती है, डेली का डेली जो भी कैश सेल हो रही है उसका पैसा उन्हें डेली हेड ऑफिस भेजना होता है, चाहे भेजे चाहे बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करे, ठीक है। चलिए आखिरी फीचर देखते हैं। आखिरी फीचर है कि जो Dependent Branch है ये अकाउंट नहीं मेंटेन करती है, लेकिन ये मेमोरेंडम रिकॉर्ड मेंटेन करती है, ठीक है। जैसे कैश बुक मेंटेन करेगी, Debtor Account मेंटेन करेगी, स्टॉक रजिस्टर मेंटेन करेगी, ठीक है। तो Dependent Branch कोई book of account, branch account वगैरह नहीं मेंटेन करती है, लेकिन ये मेमोरेंडम रिकॉर्ड मेंटेन करती है, ठीक है। तो these were the features of dependent branch. अब मुझे उम्मीद है कि आपको Dependent Branch अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं accounting procedure in case of dependent branch. Dependent branch के केस में कौन सा मेथड, कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम यूज किया जाता है? जो हेड ऑफिस है वो बुक ऑफ अकाउंट को मेंटेन करने के लिए, जो हेड ऑफिस है वो Branch Account बनाने के लिए कौन सा मेथड यूज करता है?
तो ये चार मेथड हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। ये चार मेथड हैं जो हेड ऑफिस यूज कर सकता है अपने बुक ऑफ अकाउंट को मेंटेन करने के लिए, यानी Dependent Branch के अकाउंट को मेंटेन करने के लिए चार मेथड यूज कर सकता है, ठीक है। चलिए अब इन मेथड्स को एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहला मेथड है डेटर और डायरेक्ट सिस्टम मेथड। ये जो डेटर या डायरेक्ट सिस्टम मेथड है, इस मेथड में क्या होता है, इस मेथड में हेड ऑफिस एक अकाउंट मेंटेन करता है एक ब्रांच के लिए। हेड ऑफिस मेंटेन करता है one account for one branch, यानी एक ब्रांच का एक अकाउंट मेंटेन होता है और वो अकाउंट कौन सा होता है, वो होता है Branch Account, ठीक है। और इसी अकाउंट से पता चलता है कि उस पर्टिकुलर ब्रांच का क्या प्रॉफिट है, क्या लॉस है, ठीक है। ये जो डेटर या डायरेक्ट सिस्टम मेथड है, इसमें केवल एक अकाउंट बनता है। कौन सा अकाउंट? Branch Account. और इसी से ब्रांच का प्रॉफिट लॉस पता चलता है। और ये जो Branch Account होता है किस टाइप का अकाउंट है, ये नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है। और ये जो पहला मेथड है डेटर या डायरेक्ट सिस्टम मेथड, ये तब यूज किया जाता है जब ब्रांच जनरली स्मॉल साइज की हो, छोटी ब्रांचेस के लिए ये मेथड यूज किया जाता है, डेटर और डायरेक्ट सिस्टम मेथड, ठीक है। अच्छा, इसका नाम जो है ना डेटर या डायरेक्ट सिस्टम मेथड, डेटर कह लीजिए, डेटर सिस्टम इसलिए रखा गया है क्योंकि इस मेथड में जो हेड ऑफिस है वो ब्रांच को एक डेटर की तरह कंसीडर करती है। ध्यान से सुनिएगा, इसका नाम डायरेक्ट डेटर मेथड इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जो हेड ऑफिस है वो ब्रांच को एक डेटर की तरह कंसीडर करती है, ठीक है। जब मैं अभी Branch Account बनवाऊंगी तो आपको अच्छे समझ में आएगा। तो एक डेटर की तरह कंसीडर करती है, इसीलिए इसका नाम है डेटर सिस्टम, ठीक है। चलिए दूसरा मेथड देखते हैं। दूसरा मेथड है फाइनल अकाउंट। दूसरा मेथड क्या है? Final account system. इस मेथड में दो अकाउंट हेड ऑफिस मेंटेन करता है। इस मेथड में दो अकाउंट बनाए जाते हैं ब्रांच का प्रॉफिट लॉस फाइंड आउट करने के लिए। पहला है branch trading and PL account, ठीक है। दूसरा है Branch Account. लेकिन इस Branch Account में थोड़े और आइटम्स होते हैं as compare to the first method, ठीक है। तो this is the second method of accounting, ये दूसरा मेथड है। तीसरा मेथड क्या है? तीसरा मेथड है stock and debtor system. Stock and debtor system, ये मेथड कब यूज किया जाता है? ये जो मेथड है ये तब यूज किया जाता है जब हेड ऑफिस ज्यादा कंट्रोल करना चाहता है। हेड ऑफिस चाहता है कि ब्रांच को खूब मतलब बेटर कंट्रोल कर सके ब्रांच को, ठीक है, तब ये मेथड यूज करते हैं, stock and debtor system method, ठीक है। यहाँ पे हेड ऑफिस एक अकाउंट नहीं, दो अकाउंट भी नहीं, यहाँ पे हेड ऑफिस पांच अकाउंट मेंटेन करता है हर ब्रांच के लिए, ठीक है। यही देखिए मैंने लिखा है, under this method head office maintains a number of accounts for keeping a record of the branch transaction in place of one branch account. एक Branch Account की जगह यहाँ पर हेड ऑफिस कई अकाउंट मेंटेन करता है ब्रांच के ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने के लिए। ठीक है, बेसिकली यहाँ पे पांच अकाउंट मेंटेन होते हैं। कौन कौन से अकाउंट? ब्रांच स्टॉक अकाउंट, दूसरा ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट, तीसरा ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट, चौथा ब्रांच पीएल अकाउंट, उसके बाद Branch Account. तो ये वाला जो मेथड है इसमें पांच अकाउंट हेड ऑफिस मेंटेन करता है और ये मेथड जनरली वहां यूज किया जाता है जहां पे बड़ी ब्रांचेस हैं, जहां पे ब्रांच बहुत बड़ी है, ब्रांच के ट्रांजैक्शन बहुत ज्यादा हैं और हेड ऑफिस बेटर कंट्रोल करना चाहता है ब्रांच को, वहां पर हम ये मेथड यूज करते हैं, स्टॉक एंड डेटर सिस्टम। ठीक है, तो आपने पहले मेथड में जो डेटर सिस्टम मेथड है वहां देखा कि एक अकाउंट बनाया जाता है, दूसरा फाइनल अकाउंट सिस्टम वहां पे देखा आपने दो अकाउंट बनाया जाता है, तीसरा ये जो मेथड है स्टॉक एंड डेटर सिस्टम यहाँ पे पांच अकाउंट बनाया जाता है। ठीक है, इस लेक्चर में मैं आपको केवल थ्योरेटिकल एस्पेक्ट बता रही हूँ। अगले लेक्चर में मैं आपको ये चारों जो मेथड्स हैं इनको डिटेल में बताऊंगी कि Branch Account एक्चुअल में बनाते कैसे हैं, उसका फॉर्मेट क्या है। ठीक है, Branch Account और ब्रांच पीएल अकाउंट कैसे बनाते हैं और उस पर हम Numerical करेंगे अगले लेक्चर में, लेकिन आज मैं आपको थ्योरी थोड़ा सा क्लियर करा रही हूँ। फिर उसके बाद चौथा मेथड भी है एक। चौथा मेथड क्या है? Wholesale price system. Wholesale price system कब यूज होता है? जब हेड ऑफिस एक रिटेल ब्रांच ओपन करे और अपने जो गुड्स हैं वो रिटेल ब्रांच के थ्रू भी बेचे और होलसेलर के थ्रू भी अपने गुड्स सेल करें, तो वहां पर जो मेथड यूज किया जाता है that is wholesale price system. ठीक है, जब हेड ऑफिस एक रिटेल ब्रांच के थ्रू भी अपने गुड्स बेचे और होलसेलर के थ्रू भी गुड्स बेचे, तो वहां पे हम ये चौथा मेथड यूज करते हैं। ठीक है, तो ये थे चारों मेथड्स। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चारों मेथड्स, अच्छे से देख लीजिएगा। बाकी इसके सेकंड लेक्चर भी आएगा Branch Account का, उसमें मैं ये जो चारों मेथड है इनके अकाउंट बनवाऊंगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं Independent Branch. हमने Dependent Branch तो देख ली, Dependent Branch जो हेड ऑफिस पे डिपेंड करे हर चीज के लिए, गुड्स के लिए, एक्सपेंसेस के लिए, ठीक है, और अपने बुक ऑफ अकाउंट को भी खुद नहीं मेंटेन करता है, हेड ऑफिस मेंटेन करता है, वो हो गई Dependent Branch. अब अगला क्या है? Independent branch. इंडिपेंडेंट का क्या मतलब होता है? इंडिपेंडेंट मतलब आत्मनिर्भर, यानी जो खुद पे डिपेंड रहे, जो दूसरों पे डिपेंड ना करे, दैट इज इंडिपेंडेंट ब्रांच. तो Independent Branch वो ब्रांच होती है जो अपने बुक ऑफ अकाउंट को खुद मेंटेन करती है, ठीक है, सेपरेटली अपने बुक ऑफ अकाउंट को खुद मेंटेन करती है, जो हेड ऑफिस पे नहीं डिपेंड करती है, that is called independent branch. देखिए मैंने यही लिखा है, a branch is said to be independent when it maintains a separate set of books of account. ठीक है, ब्रांच को Independent Branch तब कहते हैं जब वो अपने खुद बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करे, तो उसे हम Independent Branch कहते हैं। ठीक है, वो ब्रांच जो अपने बिजनेस को खुद कैरी ऑन करे एज एन इंडिपेंडेंट यूनिट, एक इंडिपेंडेंट यूनिट यानी एक आत्मनिर्भर यूनिट की तरह, ठीक है, एक सेल्फ डिपेंडेंट यूनिट की तरह वो ब्रांच जो अपने बिजनेस को खुद से कैरी ऑन करे, अपने जितने भी ट्रांजैक्शंस हैं अपने बुक ऑफ अकाउंट में मेंटेन करे, खुद अपना ट्रायल बैलेंस बनाए, पीएल अकाउंट बनाए, ठीक है, ऐसी ब्रांच को हम कहेंगे Independent Branch. ठीक है, और फीचर आपको बताती हूँ Independent Branch के कि Independent Branch ठीक है अपना ट्रायल बैलेंस खुद बनाती है, पीएल अकाउंट खुद बनाती है, लेकिन ट्रायल बैलेंस की जो एक कॉपी है वो Independent Branch भी हेड ऑफिस को सेंड करती है, ताकि हेड ऑफिस उसे क्या कर सके, इनकॉर्पोरेट कर सके। इनकॉर्पोरेट करना मतलब इंक्लूड कर सके। किसमें इंक्लूड कर सके? अपने कंसोलिडेटेड पीएल अकाउंट में। कंसोलिडेटेड मतलब क्या होता है? कंसोलिडेटेड मतलब होता है इकट्ठा। जो एक इकट्ठा अपनी सारी ब्रांचेस का जो मिला के हेड ऑफिस अपनी सारी ब्रांचेस का मिला के जो प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करती है, बैलेंस शीट बनाती है, उसे उसमें अपने Independent Branch का भी प्रॉफिट लॉस इंक्लूड कर सके। तो कब इंक्लूड कर पाएगी? जब Independent Branch उसे अपना ट्रायल बैलेंस भेजेगी। ठीक है, तो Independent Branch अपना ठीक है ट्रायल बैलेंस बनाती है, पीएल अकाउंट बनाती है, लेकिन अपने ट्रायल बैलेंस की एक कॉपी जो है वो किसको फॉरवर्ड करती है? हेड ऑफिस को, ताकि हेड ऑफिस उसे इंक्लूड कर सके अपने कंसोलिडेटेड प्रॉफिट लॉस में। ठीक है, अपना जो इकट्ठा प्रॉफिट लॉस बैलेंस शीट बनाएगा हेड ऑफिस, अपने पूरे बिजनेस का एज अ होल जो बनाएगा उसमें उस पर्टिकुलर ब्रांच का प्रॉफिट लॉस इंक्लूड कर सके। ठीक है, तो दिस इज Independent Branch. और जो Independent Branch है वो गुड्स के लिए हेड ऑफिस पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, Independent branch do not depend upon head head office for supply of goods. किसी भी गुड्स के लिए हेड ऑफिस पर डिपेंड नहीं करता है, अपने खर्चे को मीट करने के लिए हेड ऑफिस पर डिपेंड नहीं करता है, और ना ही Independent Branch को डेली का डेली कैश भेजना होता है हेड ऑफिस, ऐसा कुछ नहीं होता है। ठीक है, Independent Branch अपने खर्चे भी खुद ही देखती है, गुड्स की सप्लाई कहाँ से लेनी है वो भी खुद ही देखती है, और डेली का डेली उसे कोई हेड ऑफिस कैश भी नहीं भेजना है। ये सब किसमें होता था? ये सब होता था Dependent Branch में। Dependent Branch को भेजना पड़ता था और Independent Branch को नहीं भेजना पड़ता है। ठीक है, तो ये था पूरा Independent Branch के बारे में। आ जाइए देखते हैं अगला Foreign Branch. Foreign Branch क्या होता है? Foreign Branch भी एक Independent Branch की तरह ही होता है, बस वो लोकेटेड होता है आउटसाइड कंट्री। Foreign Branch क्या है? Independent Branch है, आत्मनिर्भर सेल्फ Dependent Branch है, बस वो कंट्री के बाहर है। हमारी इंडिया कंट्री के बाहर जो ब्रांच होगी, ठीक है, वो क्या है? Foreign branch. अगर उसका हेड ऑफिस इंडिया में है और आउटसाइड कंट्री में कोई ब्रांच है तो उसको हम कहेंगे Foreign Branch. ठीक है, अब ये जो Foreign Branch है अपने बुक ऑफ अकाउंट को किस करेंसी में मेंटेन कर रहा होगा? फॉरेन करेंसी में मेंटेन कर रहा होगा। ठीक है, क्यों फॉरेन करेंसी में मेंटेन कर रहा होगा? क्योंकि उस कंट्री की जो करेंसी होगी उसी में तो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हो रहे होंगे। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूं, यूएस में SBI State Bank of India की अगर यूएस की कोई ब्रांच है तो वो किस करेंसी में ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर रही होगी? वो डॉलर्स में रिकॉर्ड कर रही होगी, ठीक है। और क्योंकि ये एक Independent Branch की तरह काम करता है तो ये ट्रायल बैलेंस की जो एक कॉपी है वो हेड ऑफिस भेजता है, ठीक है। ट्रायल बैलेंस की जो एक कॉपी है वो हेड ऑफिस भेजता है ताकि हेड ऑफिस उसको अपने बुक ऑफ अकाउंट में इंक्लूड कर ले, ठीक है। बट हेड ऑफिस को उस ट्रायल बैलेंस को अपने बुक ऑफ अकाउंट में इंक्लूड करने से पहले क्या करना पड़ेगा? कन्वर्ट करना पड़ेगा। किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा? ओन करेंसी। हेड ऑफिस की जो करेंसी है उसमें उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा और उसके बाद वो इनकॉर्पोरेट कर पाएगा उस Foreign Branch का जो ट्रायल बैलेंस है उसे अपने बुक ऑफ अकाउंट में, ठीक है। तो दिस इज Foreign Branch, ये होती है Foreign Branch. आई होप आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। वैसे मेरा गला बहुत ज्यादा <laughs> बैठा हुआ है, आपको बस थोड़ा सा ध्यान से मेरी आवाज सुननी है, ठीक है। चलिए मैं आज का लेक्चर यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। This was all about this lecture, thank you. और अपना ध्यान रखिएगा, अपना और अपने परिवार का। कोरोना इस टाइम बहुत ज्यादा फैला हुआ है, ठीक है। घर पे रहिए और पढ़ते रहिए। एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गए हैं, लेकिन एग्जाम अब शायद जब कोरोना थोड़ा कम हो जाए एक दो महीने बाद तब होंगे, तो आप लोग पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी बनाए रखिए, ठीक है। चलिए फिर मैं वाइंड अप करती हूँ आज का lecture. Thank you and God bless you. Stay safe and stay at home. Thank you.